राथी राथी दोस्तों कैसे हैं आप सब दोस्तों फालकुनमास की किष्टुपक्ष की एकादशी को बिज्या एकादशी की नाम से जाना जाता है इस दिन भगवान पिष्णू का पूजन करने से भयंकर विपत्यों से भी छुटकारापा सकते हैं कहते हैं इस दिन भिधी पिथान से भगवान पिष्णू का पूजन करने से बड़े से बड़ा शत्रु भी परास्थ हो जाता है भगवान शीराम ने भी लंका पर चढ़ाई करने से पहले बिज्या एकादशी का प्रत और पूजन किया था इस पार विज्या एकादशी सोले फरवरी दिन गुरुवार को है गुरुवार की तरह ही एकादशी का दिन भी भगवान पिष्णू को समर्बित है इसलिए जब गुरुवार के दिन एकादशी आती है तो उसका महत्व कई गुना अधिक बढ़ जाता है आज की इस वीडियो में हम आपको एकादशी के इस सुपसंयोग पर भगवान श्री हरी विष्णू और मालक्ष्मी जी की करपा प्राप्त करने का एक बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं इस उपाई को करने से भगवान श्री हरी विष्णू और मालक्ष्मी जी की करपा से धन सम्मंदी सभी समस्यान दूर हो जाएंगी भगवान विष्णू जी की करपा से कष्टों से भी छुटकारा मिलेगा दोस्तों इस उपाई को सही प्रकासी करने के लिए आप हमारी इस वीडियो को एंड तक अवश्य ही देखे अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर ले और बेल आइकन को भी हिट अवश्य ही करें जिससे हमारी सभी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको फ्री में सबसे पहले मिल पाएं तो आईए दोस्तों जानते हैं इस उपाई के बारे में उपाई करने के लिए आप एकादशी के दिन इसनान करके सच पीले रंग के बस्तर धारन करें आज के दिन पीले रंग के बस्तर पहनना बहुत ही शुब माना चाहता है क्योंकि पीला रंग भगवान श्री हरी पिष्णों का प्रियर रंग है पीले रंग के बस्तर ना हो तो आप हरे, गुलाबी, लाल किसी भी और रंग के बस्तर पहन सकते हैं लेकिन ध्यान रखें आज के दिन शुब रंग के बस्तर ही पहने आज के दिन भूल कर भी काले या नीले रंग के बस्तर ना पहने इसनान करने के पश्चात अब आप अपने मंदिर के सामने आसन बिछा कर बैठ जाएं आपके मंदिर में अकर भगवान श्री हरी विष्णु जी की प्रत्मा हैं तो उन्हें पंचामरत से इसनान कराएं पंचामरत जाने की दूद, तही, घी, शहत और शक्कर के घोल से आप भगवान श्री हरी विष्णु मालक्ष्मी जी को इसनान कराएं लट्टु को पाल को इसनान कराएं फिर सच्छल से इसनान कराने के पश्चात आप भगवान जी का श्रिंगार करें अगर तस्वीर हैं, तो तस्वीर को आप साफ कप्रे से पहुँचें अब आप एक शुद्धिखी का दिया जलाएं दिये को किसी प्लेट या कटोरी में रखें और एक सुगंदे धूबती अवश्य ही जलाएं इसके बाद भगवान श्री गणिश जी को प्रडाम करें भगवान विष्णू मा लक्ष्मी जी को प्रडाम करें भगवान जी को किसी फल मिष्ठान का भोग अवश्य ही लगाएं आज के दिन भगवान विष्णो जी को पीले रंग के मिष्ठान का भोग लगाना अति शुब माना जाता है फल मिष्ठान ना हूँ तो आप शक्कर, मिष्री या बताशी का भोग लगा सकते हैं इसके बाद आप भगवान श्री गणिश जी को हल्दी से तिलक करें फिर भगवान विष्ठान मा लक्ष्मी जी को भी हल्दी से तिलक करें तिलक करने के पश्चार अब आप एक कटोरी में साफ हल्दी लें दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि आपको साफ पिसी हुई वही हल्दी लेने हैं में नमक मेचिया कुछ और ना मिला हो हल्दी एक्दम साफ होनी चाहिए अब इस हल्दी में आप थोड़ा सा शुद्ध जल या गंगा जल बिला लें इसके बाद तो तुलसी के पते लें तुलसी के पत्तों को भी पानी से अठी तरह से धोकर साफ करने इसके बाद आप हल्दी से तुलसी के पत्ते पर एक तिलक करें फिर आप इस तुलसी के पत्ते को भगवान विश्णु जी के सामने रखतें फिर दूसरे तुलसी के पत्ते पे आप हल्दी से तिलक करें और इस पत्ते को मालक्षमी जी के सामने रखतें। फिर आपने भगवान विश्णु जी के सामने जो तुलसी का पत्ता रखा है उस पत्ते को उठाएं और अपने हाथ में रखें। इसके बाद पत्ते को हाथ में रखें रखें। भगवान विश्णु जी के इस महा मंत्र का 108 वा चाप करें मंत्र इस प्रकार है ओम नमो भगवती वासु देवाए ओम नमो भगवती वासु देवाए इस मंत्र का आपको 108 वा चाप करना है मंत्र का जाप करने के पश्चात आप इस तुलसी के पत्ते को बापस भगवान विश्टु जी के समक्ष रखतें फिर मालक्ष्मी जी के सामने से आप तुलसी का पत्ता उठाएं इस पत्ते को अपने हाथ में रखें और मालक्ष्मी जी के इस महा मंत्र ओम महालक्ष्मे नमा का 108 बार जाब करें मंत्र इस प्रकार है ओम महालक्ष्मे नमा मंत्र का जाप करने के पश्चात आप इस पत्ते को बापस मालक्ष्मी जी के सामने रखते अब आप भगवान शिरी गणेश, भगवान विश्णू, मालक्ष्मी जी की आरती करें फिर भगवान जी को प्राम करें प्राम करने के पश्चाद अब आप अपनी सारी परेशाने भगवान जी के समक्ष रखें आपकी जो भी समस्या है वह सारी समस्या आप भगवान जी से कहें और उन समस्याओं को दूर करने के प्रात्ना करें दंसम्मंदी समस्याओं को दूर करने के प्रात्ना करें प्रात्ना करने के पश्चात आप एक लाल रंग का कपड़ा ले और इस कपड़े में आप तुलसी जी के दोनों पत्तों को रख ले और कपड़े में कांट लगा ले या फिर कपड़े में पत्तों को लपेट ले इसके बाद इन कपड़े को तुलसी जी के पत्ते सहित अपने मस्तक से लगाएं यानि कि तुलसी जी को प्रणाम करें इसके बाद इन पत्तों को आप दिये के ऊपर घुमाएं इन पत्तों को आपको दिये के ऊपर साथ बार clockwise घुमाना है यानि कि जैसे घड़ी की सुयां घूमती हैं इसी तरह से आपको इन पत्तों को दिये के उपर साथ बार घुमाना है दिये के उपर घुमाने के पश्चात अब आप इन पत्तों को अपनी धन रखने के इस्थान में अपनी तिर्जूरी में रखते अगर धन रखने का ऐसा कोई इस्थान ना हो तो आप इन पत्तों को किसी साफ इस्थान पर रखें और वहाँ पत्तों के साथ कुछ रुपए भी डखते हैं ऐसा करने से भगवान विश्णु मा लक्ष्मी जी की किरपा से धन का लाग होता है और धन सम्मंदी सभी समस्यान जल्द ही दूर हो जाती हैं धन प्राप्ती के नए मार खुलते हैं दोस्तों शास्तों में बताया गया ये बहुत ही अच्चु उपाई है शास्तों के अनुसार भगवान विश्णु मा लक्ष्मी जी के मंत्रों से अभिमंत्रत किये हुए तुलसी जी के पत्ते जिस घर में रखे होते हैं उस घर में भगवान विश्णु मा लक्ष्मी जी की किरपा से सुक सम्रथी हमेशा बनी रहती है पूजन के पश्चात आप अपने मस्तक पर हल्दी से तिलक अवश्य ही करें आपनी भगवान जी को जिस फलमिष्ठान का भोग लगाया है उसे प्रशाद के रूप में अपने परिवार सहित क्रहें करें दोस्तों इस उपाय को करने के साथ साथ भगवान विश्णू मालक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त करने के लिए एक आदशी के दिन कुछ बातों का विशेश ध्यान रखना चाहें एक आदशी के दिन किसी भी पेड़ पौथे के फूल पत्ते नहीं तोड़ने चाहें एक आदशी के दिन भूल कर भी तुलसी के पत्ते भी नहीं तोड़ने चाहें भगवान विश्णू जी को भोग लगाने के लिए या उपाय करने के लिए आप एक दिन पहले ही तुलसी के पत्ते तोड़कर रख लें या फिर तुलसी जी के पास जो अपने आप से तूटकर गिरे हुए पत्ते हों आप उनसे भी उपाय कर सकते हैं और उनका भी भगवान विश्णू जी को भोग लगा सकते हैं लेकिन भूल कर भी तुलसी के पत्ते एकादशी के दिन ना तोड़ें एकादशी के दिन बाल नहीं काटने चाहें दाड़ी मुझ भी नहीं बनानी चाहें नाहीं ना खून काटने चाहें एकादशी के दिन महिलाओं को बाल भी नहीं धोने चाहें इस दिन भोग विलास से दूर रहें पूर्ण भ्रम्चर्य का पालन करें एकादशी के दिन किश्री की भी बुराई ना करें और गल्ती से भी करीब एबम उम्रों में बड़े लोगों का अपमान ना करें ना ही छूट पोनें एकादशी वर गुस्सा और विबात करने से भी बचना चाहिए एकादशी का ब्रत रखने बाले ब्रती को एकादशी की रात्री को सोना भी नहीं चाहिए पूरी रात जाकर भगवान विश्णुजी का भजन कीतन करना चाहिए इससे भगवान विश्णुची तुरपा प्राप्त होती है एकादशी के दिन चाहें आप ब्रत रखें या ना भी रखें एकादशी के दिन फूल कर भी चावल और जो का सेबन नहीं करना चाहिए बिश्णोपुरान के अनसार एकादशी पर चावल और जोग खाने से पुन्यफल नश्ट हो जाते हैं क्योंकि चावल को हविश्य अन्न कहा गया है यानि कि देपताओं का भोजन नहीं है एकादशी के दिन चावल और जोग की गिंती मास में की जाती है भोजन के साथ ही एकादशी के दिन चावल और जोग का पूजन में भी इस्तमाल नहीं किया जाता एकादशी दिथी पर जोग, मसूर की दाल, बैंगन और सैन की फले भी नहीं खाई जाते एकादशी पर भगवान विशनुची की पूजा में मीठा पांच चड़ाया जाता है इसलिए इस दिन पांच खाना भी बरजित है एकादशी के पवित्र परव पर मास, मदरा, प्यास, लहसन जैसे तामसी चीजों से भी दूर रहना चाहें इस दिन सिगरेट और तमाकू का भी सेवन नहीं करना चाहें इस दिन किसी दूर्से व्यक्ति द्वारा दिया गया अन भी ग्रहन नहीं करना चाहें इससे पुन्य नश्ट हो चाते हैं ब्रत करने वाले ब्रती को एकादशी पर अन का सेवन नहीं करना चाहें और हो सके तो मीठा भोजन करें या फिर एक समय ब्रत का नमक खा सकते हैं लेकिन साद्धा नमक का सेवन ना करें दोस्तों भगवान श्री हरी विश्णु के सबसे प्रिय पर्व एक आदशी के दिन इन सभी बातों का विश्ष ठ्यान रखें जिससे आपको भगवान श्री हरी विश्णु की क्रपा प्राप्त हो उमीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी प्लीज लाइक करें हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंट्स और इस्थेदारों में जादर से जादर शेयर करें जिससे भैबी इसका लाब उठा सकें हमारी और भी वीडियो के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्स फॉर वाचेंग